हरियाना चुनाफ की तारीकों के एलान के बाद हरियाना में राजनितिक सरखर्मिया बढ़ चुकी है गुरुग्राम से मौझूदा बीजेपी विधायक उमेश अगरवाल ने आर नाइन टीवी से खास बात चीत की विधानसभा चुनाफ की मुनाद शुरू हो चुकी है और इस वक्त हम मौझूद हैं हर्याना के सबसे होट सीट कहे जाने वाले गुरुग्राम क्षेत्र में इस वक्त हमारे साथ मौझूद हैं गुरुग्राम से विधायक उमेश अगरवाल जी तो आईए सीदे बात करते हैं उमेश अगरवाल जी से नमस्कार सर आपका बहुत दो स्वागत है आनाइन टीवी में सब सबसे पहला प्रश्ण सर आपसे आप यहां से विधायक हैं आपकी वो पाँच ऐसे अहम मुद्दे जिसको लेकर आप जनता के बीच में दुबारा से जाएंगे सब पिछले पाँच वर्शो में गुरुगराम में इसहां सीग विकास कारिया हुए हैं और अगर पाँच एहं मुद्दों की कर बात करें तो गुरुगराम के अंदर यूनियु़िवोषिटी बनी medical college बन रहा है गुरुग्राम के अंदर underpass flyover बने 900 मिटर के आयू डिपो के जो परीदी है उसकी समस्या का समधान किया पीने के पानी की समस्या का समधान किया सडकों का हमने दुरुस्त किया अनेक सडके हमने बड़ी की और जो जाम से जो लोग जूज रहे थे उससे भी इस दौरान में मुक्ती मिरी है सर रास्टवाद का जो प्रशन उट रहा है पूरे देश में प्लस कश्मीर से धारा 370 हटना क्या ये बीजेबी सरकार के लिए सबसे एहम गड़ी हो सकता है इसवार की चुनाब में भारतिय जनता पार्टी का प्रारंब से ये मुद्दा रहा कि हम राष्टवादी पार्टी हैं हम राष्ट खित के लिए काम करते हैं और हमें संग्तन में भी यही सिकाज़ जाता है कि प्रतम राष्ट दिटे पार्टी उसके बाद कुछ है तो हम है और धारा 370 की जहां तक बात है प्रारंब से ही पार्टी की एजन्डे में रहा है कि हम धारा 370 रटाएंगे कश्मीर की समस्या का समधान करेंगे और आज भारत्य जन्टा पार्टी ने अपने दूसरे कारेकाल में केंदर सरकार ने धारा 370 को हटाया इसको लेकर के भारत्य जन्टा पार्टी की लोग प्रियता बढ़ी है लोगों को एक विश्वाश हुआ है कि जो बात हमने आज तक कही उसको हमने पूरा किया और इससे निश्चित तोर पर लोग भारत्य जंता पार्टी के साथ और ज़्यादा तेजी से जुड़ रहे हैं क्यों पड़ते हो चक्कर में कोई नहीं है तक कहीं आज कोंग्रेस दिखाई नहीं दे रही है भारत्य जंता पार्टी हरियाना में पूर्ण बहुमत से दो त्याहिए से भी अधिक बहुमत से सरकार बनाएगी और ये आकड़ा तीन चुथाई के भी पार जा सकता है आज भार तो ये थे हमारे साथ गुरुग्राम से विधायक उमेश अगरवाल जी इनका सीधा सीधा साफतोर पर कहना है कि इस बार जनता का आशिरवाद उने हैं दुबारा मिलेगा हाला कि चुनाव होने में कुछी समय शेश है ये तो जनता ही तै करेगी कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा वीडियो जॉनरलिस्ट राहुल के साथ प्रियंका आनाइन टीवी गुरुग्राम